बच्चों को बाहर मत जाने देना कोई कुछ नहीं करेगा पुलिस आएगी मैं उनके साथ जाने वाला हूँ कानून को अपना काम करने दो इसकी जरूरत है के सर मैं तो साथ चली रहा हूँ सर आएपीसी 376 सिर्फ वह नहीं पॉक्सु एट फोर और फाइव भी है अकडिपना के लिए जाना होगा चलिए चलते हैं स्टेपन अंकर उटे भी है अटा इंया है श्टेपन अंकर माचा बाचा मृष नहीं सुझा हाँ प्रूरुष नहीं आएब आर मेरे पंच्छो पर हाथ अचाता है क्या रे बड़ा तरम खो है तू सड़दार है तू यहां का हेडड है तू प्लेड चले से क्या तू झाले और दो एब कीवान दो प्राव कीवाना जातर प्राव लिछ अथाज़ी खूराउन फ्लाँ आफ अबहुम कुरेशी अबहुम अच्छ। कंट वूफ टूखए अपया नंगोफ जाल हो深ति कि अरौफ। वहाया जाशी यहाया जाशी टेड़िए में तर चाहले हो वहाया जाशी कि अज़र जब एगाशी शॉफ। कि अरौफ। कि अखरेँ स compose अधक के ली बढ 속लेक清वे कि अधके कुटे अ घचता क्यों है यह क्या बत्तिमीजी है सर? यह एक फंक्शनिंग हास्पिटल है एक अम्बूलेंस तक को अंदर ने छोड़ रहे मत्रा के आई डी मिलेगा क्या यह मदल दाल को और कोई काम नहीं है हाँ वर्मा साब अभी आदा गंटा और रोख सकते हैं उसके बाद कुछ भी हो सकता है हाँ उसका फैसरा मैं कर लूगा देखना लड़के कोई बड़े पत्थर उठाके ना मार देंगा अगर किसी पुलिस वाले को लग गए न तो लेने के देने पड़ जाएंगे फिर मत बोलना हाँ सब लोग है सर हमारा चैनल सबसे आगे है लेकिन तू कहीं नजर नहीं आ रहा बड़ी मुश्किल सा ऐसा मौका मिलता है मुकेश इसे बरबाद किये बिना कैमरे के सामने एक चक्कर मार के दो चार नारे क्यों नहीं लगा लेका अरे वर्मा सहाब ऐसी मुप्त की कोई भी पबलिसिटी इस मुकेश को नहीं चाहिए पार्टी के लिए धूप में घूम घूम के सिर के सब बाल उखड़ गए असी हदार की घोडे की दुम को सिर पे चड़ाया है ये लो अब इसकी क्लिप भी गई कुंडली में राहू बैठा हुआ है अब मैं भीड में गया और कहीं ये सिर से निकल गई तो लोगों को तीन दिन चश्मनाने का मसाला मिल जाएगा मैं वो रिस्क नहीं लूँगा सर मैं यही ठीक हूँ हाँ जरा एक अर्जेंट कॉल आ रहा है अर्जेंट के साथ राजनीती के तौर पर विचार धारा अलग थी फिर भी वो स्टेट की राजनीती का एक भीशमाचार्या है इसमें किसी को भी कोई दो राए नहीं है अच्छा आर्पी एम की शद्धानजेली का प्रेस रिलीज आपको चल्दी मिल जाएगा सर पीकी आर की मौत की वज़े से आपके समझते हैं अगले चुनाओ में आपकी पाटी गिए गिरने वाले एक एक पत्थर का तुझे जवाब देना पड़ेगा ये पत्थर बाजी जारी रखोगे तो जानते हो ना पांच कुना लोटाने की ताकत रखती है मेरी बाटी सिर अगर मैं बहुत ज्यादा डर गिया तो तुम्हारा वो पुराना साथ करोड का गोवा वाला बं है न वो मेरे आतों फट जाएगा अरे तुम समझ नहीं रहे हो मेरी बेटी का सपना है वो हॉस्पिटल उसे तूटने मत देना खर तुम्हें जो करना है तुम करो हिबत अध्याग के प्रतीक अपने रतनबुर राज घराने के कसम खांके बोलती हूं मैं इंतिकाम लोगी मेला नाम याद किना की अधाने की अधाएं बोलिये सर हाँ अब चलाओ लाठी ठीक है जी मुकेश लाठीयां आ रही है अपनी वीग और समान समेत वहां से हट जाओ ओके ठीक है ठीक है ए गाड़ी का इसी ओन करो हुँँँ और शुभा मुद्गल का कोई गाना लगाओ थोड़ी दिर सोना है अच्छा भाई असब के हट्टियां ठूटेंगे कर दो आपाउट रहा निकर के यह सचलेजरां वरना फूल्स को एक्षेन दोना पड़ कर दोने का का मान दिंगे चार्ज तोड़ दिया, पूरा तोड़ दिया, पूरा तोड़ दिया, पैसा उसका बात देगा क्या थे नेशनल सनुट, सनुट! स्टेफन, तुम्हें जाके रामदास को देखना होगा, कहते हैं गुजरे हुए लोग, दास हंसकार तक जीवाए संदना, काने देवरे कंडिठे, आवरे यात्रेया कावू, बोईस्त पने, कौू झाके रामदान के लुआ के खिझा होगा? अ क्या म Sell दोना स्थर जाश्राँ CRAँए यारे करना प्लाइ का देगक, इस होगा नेवरे कॉए सिर्दान, तुम्हें क्यो, कहां कि रीवाए वाजस्त चू. झाल, झाल, झाल कि आया नहीं अरे आजाना है कम आन कम आन नमस्काय कहूं तो संघी बनाएंगे अससलाम वालेकूम कहूं तो जिहादी बनाएंगे लाल सलाम कहूं तो कौमी बनाएंगे इसलिए वो सब रहने दो तुम सब जान गए होगे इंडियन यूनियन फ्रांट, आईएफ पार्टी के पिता की मौत हो गई, माननीय मुख्यमंत्री श्री पी की रामदास, पी की आर की लेकिन गरीबों का मसीया घुसकोरों का दुश्मन कहकर स्वर्गे बुढ़ाव की तारीफ करने से पहले एक बाद जान लो तुम्हें पता नहीं कि इंडियन राजनीती का बोज ढोने वाला एक आथिक अंडरवर्ड है राजनीती की आर में देश को बर्माद करने वालों को पखड़ने यहां ना कोई पुरीस ना कोई कानून और नहीं कोई परे हुए बुढ़े को गाली देने के लिए मैं लाइव में नहीं आया हूँ बल्कि एक्चेतावनी देने के लिए इस राज्य की मासुम जन्ता को गोवर्धन की एक जेतावनी पीके आर नाम का पेड़ गिर गया बदले में कौन यही सवाल है वहाँ है पांच लोग इन पांचों को तुम्हारे सामने पेश कर ले मैं लाइव आया हूँ पहला पीके आर की बड़ी बेटी जो राजनीती में सक्रिया नहीं है लेकिन पीके आर की मौत की वज़े से हुए नए माहौल में ये एक एहम भूमी का निभा सकती है प्रिया दर्शनी प्रिया दर्शनी रांदास जन्मी वर्मांक वर्मांक अब दूसरा शक्स प्रिया दर्शनी का दूसरा पती रामदास का बिगड़ा हुआ दामाद अब दूसरा पती यानी बॉबी के आने के बाद ही तब तक एक साफ सुतरी इमेज रखने वाले रामदास जी की छवी की धजिया उड़ जाती है इस तरह की बहुत सारी हेरा फेरी में शामिल है बॉबी उर्फ बिमल नायर अबुड़ बैष्ब अबुड़ बैष्ट्रां सलाम, सलाम, सलाम सलाम, सलाम बोबी करल करल में हाल चल कैसा है? मेडिकल रिपोर्ट अभी आई नहीं है बट डोंट वरी, वर्यटिं अंडर कंट्रोल इस तरह का ड्रास्टिक कदम अठाने की जरुवत ही? हमारी ट्रेल लाइन्स तो स्मूज चल रही है नो, मैं और देडी नहीं कर सकता था अबदुल, कुछ, कुछ एक महीना पहले, पीक्यार ने मुझे बुलाया था रियल इस्टेट गोटाले, हवाला, इल्लीगल एक्सपोर्ट्स ये सब अंदेखा कर दूँगा, प्रिया की खातिर लेकिन ड्रग्स, वो मुझे मनजूर नहीं मेरी बेटी का पती होने का पाइदा उठा सकते हो, ये मत समझना अगर समझ लिया, तो मैं रिष्टा भूल जाओंगा अंदर जो के बाग करते हैं अगर जो करते हैं तो टेल में, आयूएफ को हम क्यों फंड करेंगे? मैगना ग्रूप की फंडिंग अभी बी चल रही है ना? पार्टी को मुश्किल से चला सके तर्फ उतना ही पैसा है मैगना ग्रूप का चंडी देता है पीके आर के जाने के बाद, आयूएफ में इस वक्क कोई लीडर नहीं है जो चंडी दे रहा है, उस सिलेक्स से तीन गुना हम देंगे तो पार्टी हमारे हाथ में आ जाएगी लेट्स कर द बुल्शिट वाबी केरल की एक प्लिटिकल पार्टी को फंड करने से फेडोर को या मुझे, और फॉर दाट मैटर तुम्हें क्या फाइदा है? पंजाब, MP, North East, Goa तुम्हारा manufacturing distribution infrastructure धीरे धीरे तूट रहा है अन्दाट अब्दुल इस कटिंग इन हालात में फेडोर को जो मैं ओफर कर रहा हूँ वो एक safe haven है स्टेट गवर्मेंट के फुल सपोर्ट के साथ एक वोकिंग स्पेस ओके माला फेडरस में इंट्रेस है भी तो हमारा प्रपोजल क्या होगा? तुम्हारे फंड की मदद से आयूफ आने वाला चुनाव चीच जाए जए जएड काटेगरी ड्रुग्स के अलग तलेक अंचेगडाई लां चेह एक या अलोँ साव गरियम ताच माला फ्लकाः एक ताम 2921 पट्रोंगा क।ुस्तल मेथ और फॉके इसके अलावा पुलीस में और विजिलिंस में और तुम्हें तकलीव देने वाले क्राइम ब्रांच के साथ-साथ हर एक डिपार्टमेंट के टॉप ब्रास में हमारे चुने लोग That's good, परित्मा काफी नहीं है Fedor को convince करने के लिए दो important clauses भी इसमें आड़ करने होगे One, Karel में एक production plant with full infrastructure and transportation facilities Fund and Flow initiate करने के लिए ये production plant पूरी तरह operational करके तुम मुझे इसका proof दोगे Hmm, and what's the second? ये मत समझना के मुझे तुम पर भारोसा नहीं है, बस एक personal करदा है समझ लो कोई आठ साल पहले PKR के anti-deforestation drive के दरान नडम पली रेंज में जो मेरी परानी timber factory थी उसे बंद कर दिया गया उसे reopen करना चाहता हूँ हमारा production plant उसी facility में शुरू करेंगे Hmm PKR की खेर मौझूदगी में I.O.F. का most influential leader कौन है, ये सब जानते हैं उसके अपनी constituency में मौझूद मेरी factory को reopen करके हमारा production plant शुरू करने में अगर तुम काम्याब हुए तो consider our deal is done उसका party में जो hold है, वो Magna Group के चंड़ी की दोस्ती की बचे ऐसे है और जिस दिन I.O.F. को Magna Group की जरूरत खत्म हो जाएगी उसी दिन उसका party में influence खत्म We are on Abdul सलाम भाई सलाम Abdul इतना बड़ा लेक्सिस और ऐसी जगह से इससे ज्यादा सेफ जले और कहीं नहीं मिलेगी Heart of the city, one way in, one way out अगर कोई प्रॉब्लम हो भी जाये तो वी हम अलमुस्ट किलोमेटर आफ सिबलेन बफा दूसरी तरफ जो फिशिन हाबर है इस प्रॉट्टे बाया में 24-7 सिर्फ इतना ही नहीं तरफ इस प्लेस बिल्ट स्पाय साटलाइट भी इसकी जोग्रफी पकर नहीं पाएगा तुम जैसे आउटसाइडर को यहां इतना असानी से अकसेस मिली है वेल, कंसिडर इस अप्रिवलेज़ बावी सलाम अब्दुर्वाई सलाम मेज़त लिया बावी हम दोनों के तालुकात की वज़े से मैं एक बर फिर पूछ रहा हूँ आई यूशूर अबावाट दिस? क्योंकि फेडर से हाथ मिलाया देन देस नो तरनिंग बैक आई नहीं पैंती साल वाले का दिल और चाली साल वाले का शरीर है मेरा मेरा नहीं अईसा बोलके गए स्वर्गिय तुम सब के प्रियनेता है ऐसे में पीक्यार की अकाल मृत्ती हो आई रेपीट अकाल मृत्ती हो उसके पीछे का रास क्या है तुम्हारी ये भक्वास ने के यान ही बेट है हम तुम्हारी बात पर विश्वास है तु विश्वास मत कर रा तेरे जैसों को विश्वास करने के लिए खोल का रखा है ना 24 गंटे प्रसारइद news channels वो जो परस्ते तु वो ही निगल ले Media, democracy's favorite So guys, this is a once in a lifetime chance for all of us मैं कम इन मैम 9 मजे की मीटिं के लिए साड़े 9 मजे नहीं आते है Sorry, ma'am See, spotless reporting is what I want ये करला के political reporting के most important junctures में से एक है Shweta, political parties के bites, ruling and opposition is your responsibility Yes, ma'am Riju, crowd के angles, उनका दर्ग और रोना दोना, that's your thing Madam, film stars भी आएंगे ना, तो उनके इंटिव्यूस? उनको हम last priority देंगे, बिकार में show off करते रहेंगे वो लोग या या opposition leaders के comments हम अपने channel पर qr करेंगे और फिर साधारन लोगों का रोना दोना wide shot में रखकर film stars के bites पर focus करेंगे तो sponsors और advertisers खुश हो जाएंगे 10.30 को है ना media entry? Yes, ma'am You guys carry on Sanjeev, editorial matters are none of your business Madam, gold medal winner in journalism JNU तुमारे सामने बैटे बंदों की दो मेनों की बगार पेंडिंग है उसके सिम्मेदारी चीफ एडिटर की नहीं CEO होने के नाते मेरी है ये एक IUF funded channel है तो इस party में कुछ भी हो जाए चाहे कोई tragedy भी हो जाए तो उसको glamourist करने के अलावा हमारे पास कोई option नहीं है इस sympathy wave को cash कर गया अगले election में IUF नहीं चीथी तो you, me and NPTV are finished Sir, MIMSR का press release जी Sanjeev, Bobby death report मेरे बास आगई है illness is due to old age obviously, no autopsy on it so, like I said, everything the entire system is in our control whatever the how much? see, I have to pay off a lot of people and I have to keep even more on our payrolls ministers, police officers, excise department how much? 250 crores every month four months payment in advance what? Bobby? all payments in cash in denominations not bigger than 200 done the money will reach you but if you with me get a feel of that to your head because that is where I'm going to put it और एक रिमोट चांस उसका है जो पब्लिक की नजर से दूर अमेरिका में रहने वाला PKR का लाडला दूसरा बेटा अंग्री सी बाबू जातिन रांदास का but but like I said वो एक रिमोट पॉसिबिलिटी है practically speaking सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी acting CM महेश्वर्मा की है महेश्वर्मा I.U.F. का सबसे मजबूत पुल आपस में लड़ने वाले पाटी वालों के बीच का पुल परेशान करने वाले गडबंधन पाटियों का पुल विरोधी गडबंधन आर्पी आए और आई उएफ के बीच समझोते का पुल ऐसे पुल के उपर पुल मेटी पिता को आग तो जदिन को ही देना है ना तो क्या तुमने उसे कॉन्टाक्ट कर लिया उसका मोबाइल तो स्वीच ओफार है किसी केंपेंट ट्रिप पर गया है ऐसा वॉइस में सच छोड़ा हुआ है आग में दोंगी अगर बेटियां बेटियां ठीक है जैसा तुम चाहो वरम अंकल यहां पिताची को देखनी कोई आए या ना आए लेकिन वो नहीं आएगा कौँ अब जो कहने जा रहा हूँ वो इन पांचों में से सबसे खतरनाक है अपना फन पहला कर इस टेट की रक्षा करने या फिर एक दंच से मिटाने की ताकत रखने वाला किंग कोबरा पिछले 6-7 सालों से इसका नाम उभर कर बाहर आया और जंता के दिल में अपनी जेगे बनाई आम तोर पर पार्टी के सदस्यों से कोई खास लगाव ना रखने वाला PKR सिर्फ इसे हर पार्टी मीटिंग और सम्मिलन में ले जाकर क्राउन क्रिंट्स की तरह पेश किया है किसलिए पिछले 35 साल से PKR जिस निडुम बली चुनाव क्षितर से लड़कर जीता करते थे पिछली एलेक्शन में इसके लिए खाली कर दिया किसलिए ये गौन है कहां से है कोई नहीं जानता पहले एराक और अफगानेस्तान में पोस्ट और रीकंस्ट्रक्शन का काम कॉंट्रैक्ट लेकर चलाता था ये मेरे डाक वेब रिसोच के जरीए पता चला फिर दुबैट और अपनागिरी छोटी मोटी गोल स्मगलिंग ऐसे डूबियस रेकॉर्ड वाले आदमी को वी किया क्यों प्रोमोट कर रहे थे किस लिए वाइ सो कौन है ये स्टीफन थॉमिस तब मोस्ट सेलेब्रेटिट अपसार्ट ऑफ कंटेम्टरिक पॉलिटिक्स हिंदूओं के लिए महीरावन है इसलाम इसे इबलीस कहता है इसायों में इसका सिर्फ एक ही नाम है लूसिफर स्टीफन तुम्हें जाके रामदास को देखना होगा कहते हैं गुजरे हुए लोग दास हंसकार तक जीवित रहते हैं जिनें मिलना है उन्हें मिलने के बाद ही विदा करना चाहिए को मैसन को स्टीफन अंकल जा रहे हो रोजी बीटिया तुम यहां कैसे रवी बारिश जाने उसे पहले रोजी को लेकर फॉरान आश्रे पहुंचाओ अंकल तुम भी आओना रात को कहानी सुनाने के वक्त से बहले मैं पहुंच जाओंगा फिर हाल तुम दोनों जाओ स्टीफन दाद जा रहे हो ना सिर्फ एक गाड़ी काफी है उतने ही लोग जो एक गाड़ी में जाज़के स्टीब कर भाड़ी लोग जाओना स्टीब कर दोनों आज़के है आज मुझे नुझे नूचे हुआ नुझे साथियों और देश्वासियों, आज की सुबर हम सब के लिए बहुत ही दुखत रहे हम सब के प्रियपी के यार ने इस पहाड़ी इलाके नेडम पढ़ने को अपनी विदेश यात्रा बीच में रोग कर अपने स्वर्गिय नेता को श्रधांजली देने के लिए आ रहे है विथ मंत्री पी के पितांबर अब कहा जा सकता है कि देश बेट के सभी बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स आ चुके हैं गरीमों का मसीः साफ सुत्री राजनी का रखवाला पी के आग को अंत्र श्रधांजली देने के लिए लाकों लोग सुंगामी की तरह राजधानी में पहुँच रहे हैं आज तक किसी ने ना देखी वो ऐसी एक बहुत बड़ी विदाई जनता आई उएफ के इस महान नेता को देने वाली है इसमें शक्की कोई गंजाइश नहीं है काट ओके ना सर जी आप कहें तो स्टीफन को ही नहीं मैं इसा मसी को भी रोग सकता हूँ अगर उस मैडम जी की बातों में आकर हम इस जमेले में पड़ेंगे तो एतने लोगों के सामने शायद हमारी नाग कट जाएगे उसकी जरुवत है अरे तो ऐसा बोलेगा तो एक तरकीब है जी क्या तरकीब फ्रामिनिस्टर दा चौपर अभी लैंड हुआ है उनको यहां पहुंचने में एक कैंटा लग जाएगा इसी बानने में रोड ब्लॉक कर सकते हैं फिर किसी भी रस्ते से स्टीफनिया पहुंच नहीं पाएगा ब अब जल्ट आएगा मुव जल्ट देखने के लिए इतनी भीड़ शाला को कि कम ही नहीं है ओके ओके सर स्टीफन की गाड़ी अप्रोच रोड़क पहुंच गही है सारी सर जी गड़ी अग्य नहीं जा सकती पीम का कॉन्वोई आ रहा है प्रोटो कॉल दादा आप क्या करें सिर्फ काड़ी नहीं जा सकती ना पैदल तो जा सकता हूँ विंट सिर्फ सिर्न को अ ह supreme ? ईदे yaş büy मैं डदाज टीफ drying दोड़ जिह अञाश हände पखनवा गो टीफैना अना लान? इच हैं जा लोज खो मिज़ सब चंपना लोड़ जज़ में 50ному शोड़ जा लोड़ जा जयrow गोड़ जज़ भान? ये कैसा शुर प्राइम निस्टर पहुच गे वो पहुचते तो बहतार होता स्टीफन मूँ क्या देग्राव कराव तो गोड़ कराव गोड़ मूँ क्या था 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 धा लेकिन डोक नहीं पाया तुम चर्च में जाके अच्छे से प्रे करो स्टीफन जाओ सीफन एक एमर्चेंसी मीटिंग बुलवाईए फिलाल सीएम मैं बन जाओ यही सभी का अभिपराय है और उमीदे तुम्हें कोई अतरास नहीं होगा जिता में रखने दीजिए वर्माजी जल्ने तो दीजिए फिर दिखेंगे गुजरी हुए जमानी को अलविदा कहने के मौके पर आने वाले जमाने की एक जलक आशांती तरपर देखने को मिली इतिहास में शायदी नहीं बात हो सकती है कहां जा सकता है कि पहली बार स्त्री सामानता अंदोलन के हिस्से के रूप में आज पीके रामदास की बेटी और उनकी राजमयतिक वारिस कहलाने वाली प्रिया दर्शनी रामदास ने आई-उ-एफ के स्वर्गिय माहन नीता और केरला के मुख्य मंत्री पीके रामदास की चिता को आग दी जन्य सागर और अरब सागर के बीच ही जिसका अंध हुआ वो केरला के प्रियर पुत्रों होने के साथ साथ एक युग थे भारत के राजमेतिक नेताओं के सानित्या में हुए इस दह संसकार के आई-उ-एफ के भावी नेता स्टीफन थॉमस की गैर मोज़ोद की महसूस की गई अब अहीं तो पीली पता ना कहा चल जाता है तू अब तक घर ना गई लो बाद में जाओंगी इल दूद बच्चा के दूद पिला के ही सोवेती जी खा बेटी बाद में गोली समय पे खा ली है अच्छा से पढ़ा बेटी इबेल बढ़िया नंबर आवे की चाहिए पढ़ा बेटी नेन लागी तो हमरा के बताई हां तीचर मैडम बच्चा लोग के अच्छे से पढ़ाई ठीक बाद एई सोना मात अपकी बार फेल हो गईल तो बस अब इता तू लोग सोई नहीं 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 आवाद एकल लिख कर बताना अच्छा दीदी ला बेटी पीला मॉसी तोहरा के और कुछ चाही का बेटी दू दिन में बच्चा पैदा हो जाई जुरूर हो जाई हम देवी मां से पाथना कर अब तो कि डर लागी का नहीं रोजी और रवी कहां बाद कहानी सुनने के लिए गए हैं ओ तो कहानी सुरू हो गई स्टीफन अंकर आज की कहानी सुनाओ एक इश्वर की कहानी सुनाओ कौन-कौन है वहाँ? सब लोग या लोग भाई और मुकेश और बाकी की लोग? पास में है तु वहाँ से ज़रा हटकर बात करना गदे अरे भाई पास मतलब बहुत पास भी नहीं है किसी जमाने में कही पर एक इश्वर रहा करते थे उस इश्वर के बच्चे थे बड़ी सेना थी गुण गाने वाला बरियों का समूव भी था प्रिया तुम यहां क्यों बैठियों वो सब पहुच गए बबी कहां थे तुम? मैंने मेसेज भेजा था ना दा होल वर्ल्ड वस वाचिंग बबी मेरे पिदाची की मौत पर मेरा हस्बंड नी वहाँ पर नहीं है मतलब फ्यूनरल के पहले पहुच जाओंगा कहा था ना वेर वर यू? I had a very important meeting मैंने बताया था ना वोर्ट मीटिंग बबी मैंने तुम तुम दाउन तुम अभी जा के तुम अन उसलेस मिनिस्टर से मिला जानवी का है उसने मुझे एक बुक लाने को कहा था उसी को ढूनने के लिए मुझे बहुत घूमना पड़ा Otherwise, I would have taken an early flight Really? वो मुझे कहां बात करती है रूम में होगी Happy that she's talking to you at least तुम वहाँ जाओ मैं भी आता हूँ मैं वहाँ क्या करूंगी बबी प्रिया प्लीज इश्वर का राज बहुत बड़ा होने की वज़े से बहुत सारे शैतान मसीहा का नकाब पहने उस इश्वर के राजमेहल में गुश गए सुची पॉकेट मनी में इसमें से डिशाओट नहीं कर सकती हैं हर महीने मुझे यह की मेडम को हिसाब देना पड़ता है यूट्यूब चैनल तो शूरू कर दिया बट हाव दू यू मेक मनी आट ओफ इट बेब तुम्हारी पुक मिल गई ओ, है बॉबी मैंने औरड़ी एमिसान से ओड़े कर लिये यू शुड़न्ट आफ पॉदर्ड खोल के तो देखो ज़िए भी यू लाइक वाट यू से यह लोकल वीड की तरह नहीं है पॉट अश है संभल कर यूस करना and don't share it with your friends, okay thanks, Bobby that's it क्या मुझे एख भी नहीं मेलेगा पॉट नाइट, Bobby sweet dreams इश्वर के मंत्रिकर्ण सब के सब बहुत ही लालची थे इश्वर को सभी लोग बहुत पूछते थे इसलिए किसी ने कुछ नहीं कह sorry, sorry everyone for making you all wait बर्मा जी हाँ यह हाँ तो बर्मा जी है हमारे acting chief minister और कौन-कौन है लिस्ट में Bobby हमारे funding का क्या हुआ पका तो है ना I asked you a question और कौन-कौन है नहीं लिस्ट में पी-एस-पितांबर, finance सदानन्द, क्री विभाग विजय कुमार मैनन, transport और फिलहाल हम ये कैबिनेट पर खास्त करेंगे और गवर्नर से मिलके चुनाव प्रीपोन करने की रिक्वेस्ट करेंगे मगर एक साल और बाकी है ना, Bobby तो इस तरह अचानक? नो इस sympathy wave को कैश करना है वर्मा साब अगर अगले पांच साल मुठी में करने है तो यही एक रास्ता है तभी फंडिंग मिलेगी कौन है ये नया फंडर? आम खाई है सर, गुठली मैं गिनूँगा एक बात कहो मिस्टर विमन लायर आप पार्टी के MLA नहीं हैं अभी तक आपकी बात हमने इसलिए सुनी क्योंकि आप PKR के दामाद हैं जन्ता के सपोर्ट के साथ उनके कदम से कदम मिलाकर चलता आया हूं में आज तक PKR जिंदा होते तो ये बात आपको समझा देतें अफसोस की बात है के वर्मा जी आप भी इनका साथ दे रहे हैं ये फैसला तो खैर अच्छा ही है लेकिन जन्ता का सपोर्ट चाहिए तो ये सफेद खदर पहन के जेब में हीरो पहन लगाके एक फुट लंबा काला पाउच लेकर गुमना ही काफी नहीं है प्रियदर्शनी इंफ्रा रियालिटी कमपनी से जो मेरी कमपनी है कोई सबूत है जरूर है लेकिन दीवार पे जो लोग मेरी बातों से सहमत है वो यहां बैठ सकते हैं जो नहीं है वो जा सकते है प्रियुक्त है जरूरी लोग एक एक कर जाने लगे अब साफ सफाई का टाइम है बढ़िया सफाई होगी फीतांबर अभी मेटिंग छोड़के चला गया लगता है कुछ बढ़ बढ़े ऐसे में एक दिन इशर कुजर गए इतने दिनों से मसीह का किरदार निभाने वाले शैतानों के हाथ में आ गई सत्ता अब जल्द ही जो चुनाव आने वाला है उसमें आयो एफ मुकाबला करेगा बिना किसी सहयोगी दल के अकेला ही मुख्यमंत्री के रूप में जिसे घोशित करने जा रहा हूं वो इनसान कोई फेक सियासती नेता नहीं है पीके रामदास नाम के महारती का अपना खून है घबराये मत प्रिया नहीं हम दोनों ही सत्ता हासिल करने की चाहत नहीं रखते हैं आयो एफ को अगले चुनाव में लीड करने चुचा रहा है इस राज्य ने जिसे नहीं देखा लेकिन हमेशा जिसके बारे में जानना चाहा वो पी के रामदास का एकलोता बेटा है जतिन रामदास यहां बैठे हर एक शक्स को उनके लाएक आदा और अब जितना मिल रहा है उससे तीन गुना पैसा I mean funding of course बर्मा सर अब एक लिस्ट बनाईए इस तरह वो राज्य इश्वर को मार के इश्वर का अपना राज्य कहलाने लगा बॉबी सीफन को हम नजर अंदाज नहीं कर सकते उस आश्रे के जरिये उसने जनता की दिलों में जगे बनाई है वो कोई छोटी मोटी जनसेवा नहीं है लावार इस बच्चों का आश्रे है वो बिन बाप के बच्चे पैदा करने वाली औरतों का आश्रे डॉक्टर, नर्स, मिडवाइब, बच्चों की देखबाल, कोई छोटा बोटा खिलाडी नहीं है अवल नमबर का चोर है, राजनीती के कार्य करता और नेता के बीच क्या फर्क है पता है बता हूँ इन मसाला फिल्मों में जैसे हीरो का इंट्रडक्शन करते हैं ना, किसी छोटा एक्टर से पहले डायलॉग बुलवाते हैं गरीबों का खून चुसने वालों का अंत करने और मासूम लड़कियों की इज़त बचाने के लिए लो आ गया दबंग तब दरिये से बाहर निकल कर आता है अपना हीरो, सूपरस्टार वो है सियासती नेता और छोटा एक्टर कारे करता है एक कारे करता को हटा के दूसरे को ला सकते हैं फिर पीछे भी कर सकते हैं लेकिन जो दरिये से निकल कर आता है वो नेता है उसे अटाने के लिए बलवल नहीं चाहिए, बुद्धी चाहिए और नहीं तो क्या, मैं सिर्फ मसाला फिल्मे ही देखता हूँ अच्छे-चे आइडिया मिल जाते हैं, कि कहा ताली मिलीगी और कहा गाली मिलेगी अप मुद्धे पर आईए, बात को समझने की कोशिश करो बॉबी एक बार स्टीफन को बुलाते हैं, उससे सारी बात बोलेंगे और समझाएंगे बॉबी अगर उसने समझ कर हमारा साथ दे दिया, जैसा हम कहते हैं वैसा कर दिया तो उस जैसे एक मास टीडर से हमारा ही फायदा होगा ना आपकी मरसी, लेकिन जो मुझे बोलना है, खुलकर बोलोंगा बोल दो, लेकिन थोड़ा ढंक से बोलना खुलकर देवा ठीके मातन। हा? झाल वाल सर, स्टीफन, आगे है तू, स्टीफन, बैठो. कुरसियां टूट गई है, पुरानी है ना? सिर्फ आदर्श का भाशन जाडने से फंडिंग नहीं मिलेगी, इस ओफिस में नए कुरसी और टेबल खरीदने के लिए भी, दूसरों से मदद लेनी पड़ेगी. एक जन सेवक के कमरे की कभी न तूटने वाली कुरसी, उसकी खुद की कुरसी होनी जाई है. क्योंकि वो इस कमरे में बैठने के लिए नहीं आया, इस हैमियत की चानकारी उसे रहेगी. वर्मा सर, स्टीफन, जानते हो ना? पीकियार का दर्दनाग देहान पार्टी के लिए एक नुकसान दायक हाथसा है. इन हालाद से पार होना है तो हम सब को बुन्यादी तौर पे बदलना होगा. तुम तो जानते ही हो, उत्तर भारत से दक्ष्विन भारत में फैलने वाली सांपरदायक ताकि आग अब लगता है, जल्द ही केरल को भी अपनी लप्टों में समा ले जाईगी. इसे रोकना है तो हमें पैसों की सरूरत है, बहुत सारे पैसों की. फंड्स की बात है ना? फंड्स तो है? मैगना गुरूप के पार्टी फंड की मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी रामदाश जी ने मुझ पर सौपी थी. मैं जानता हूँ, फंड्स काफी हैं. आरे बोर्ड है, मैगना गुरूप जैसी मामूली कंपनी के सामने हाथ पहलाना होगा. आईउएफ जैसी 150 साल पुरानी नैशनल पार्टी की कहराना यूनिट को, भगवा सेना को फंडिंग देने वाले बड़े बड़े लोग हैं. और भगवा को उखारने के लिए हम लाल की मदद लेंगे, तो मेरी मानों ये स्टेट हमें माफ नहीं करेगा. आज की परिस्थिती में, मैगना ग्रूप जितना देता है, वो लेकर सिर्फ पार्टी का काम का चलाना काफी नहीं है. खतरनाक सियासती जंगे लड़ने के लिए हमें बड़ी फंडिंग की ज़रूत पड़ेगी. चुना भी किसी जंग से कम नहीं है. मतलब? किस्मत कहो या कुछ और, मैगना ग्रूप के बदले में, बॉबी ने एक नए फंडर का इंतजाम किया है. थोड़ा उन्नीस बिस करके, कुछ बातों को नजर अंदास करना होगा. क्योंकि भगवान कृष्ण ने जो कहा है, वो हम याद करेंगे. लक्ष्य, मार्क से भी ज्यादा महरपून है. कौन है ये, नए फंड देने वाले? फार्मासुटिकल बिजनस में है वो लोग. कहां पर बेश्टे हो? गोवा, मॉंबई. प्रिया जानती है इसके मारे में? मेरा जानना काफी है. प्रिया जान जाएगी. गोवा, मॉंबई, फार्मासुटिकल्स, ट्रक्स, है ला? देखो, स्टीफन, येस, ड्रक्स ही है. बॉबबी? सारी बातें खुल कर कहने के लिए ये मीटिंग है. शुपाने की क्या ज़रत? स्टीफन, रुकावट मत बनो या. मैं जो चाहता हूँ, वो देने वाला ये कौन होता है, बर्मासाब. मैं इस पार्टी में सिर्फ एक आदमी के कहने पर शामिल हुआ हूँ. रामदास जी के. और आगे भी किसी की बात सुनूँगा, तो सिर्फ रामदास जी की बात सुनूँगा. स्टीफ है, तुम्हारे सर गये, उनकी बात गई, अब मैं हूँ, और मेरी बात है, कौन देता है ये नहीं, कितना देता है यही माईने रखता है, हमारी आईउएफ पार्टी के लिए. वर्मा जी, आईउएफ नेर्कोटिक्स फंडिंग एकसेप्ट करेगा, तो उसका अंजाम यह होगा कि यहां की नई पीडी की नसों में ऐसा नशाब आएगा, जो हमने आज तक सुना भी नहीं होगा. आज हर कैमपस में, स्पोर्ट्स अकैडमी में, फिल्म के सेट्स पर, खुफिया तोर पे जो चलता है, वो कल खुले आम चलने लगेगा. सिर्फ इतना ही नहीं, ड्रग कार्टल्स यहां जो करोडों अर्बों कमाते हैं, वो ड्रग मनी, सीधे जाकर पहुचती है, अलग-अलग टर्रेर्स ग्रूप की जेबो में. जो मेरे करीबी हैं मैंने उनसे पहले ही कहा है. नार्कोटेक्स is a dirty business. दुबाइ के देरा, करामा और रोला के भंगार के दुकानों से लेकर, तुम जो बेकार सोने की स्मगलिंग करते थे, वो सारी पुरानी कहानी मैं जानता हूं, स्टीफेन. साथ नहीं दे सकते तो ना सही, लेकिन मेरा मुकाबला करने का एरादा है, तो स्टीफेन, तुम्हें बचाने के लिए, आज पीकेरा अंदास नहीं है. आखिर तुझे कौन बचाएगा? स्टीफेन, स्टीफेन! वर्मा साब, अच्छाई और बुराई के बीच की जंग को इस सियासत कहते हैं, यही जूट हम बरसों से लोगों को बेचते चले आ रहे हैं, जंग अच्छाई और बुराई के बीच नहीं है, बुराई और बुराई के बीच है, बड़ी बुराई और छोटी बुराई के ब यह बड़ी बुराई है यह काम स्टीफन नहीं करेगा नाहीं यह करेगा यह करेगा नाहीं यह करेगा नाहीं पायुफ को फंडिंग करने वाला मागना ग्रूप का चंडी नहीं होगा यह करेगा इसलिए अगर मैं चाहूं तो एनपी टीवी के फाइनाशल इसूस ठीक कर सकता हूं लेकिन उसके बदले तुम्हें और चानल को एक काम करना होगा बताओ बॉबी स्टीफन के खिलाफ स्मीर कैमपेइन जितनी चाहो गटिया स्टाटीजी यूज कर सकते हो बट यू हाफ तो स्टार्ट इमीजिटली स्टीफन तॉमस जैसे इंसान के खिलाफ बिना कोई वजह इस तरह की कोई स्मीर कैमपेइन करना मतलब उसले स्टाट कर स्टाट इस परेंड़ इसदेशने करना मतलब संजीव पैसों की जरूरत मुझाने न्पीटीवी को है यू आध बयल्ला त्यू एक वाल्ट है यू प्रेंट गर्र ऑप्रेंट है क्रियेटेट वेल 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 लेकिन ये परस्यू करने ज़ेसा लीड है वो में नहीं जाना एक लोग हिंदुों के लिए महीरावन है इसलाम इसे इबलीस कहता है इसायों में इसका सिर्फ एक ही नाम है लूसिफर इंट्रेस्टिंग येस येस मैंने तुम्हारा नाम सुना है ये वेरी गुड़ है इडिव जॉब लाइव रिपोर्टिंग न्यूस आड़ेट सब मैंने दिखा है सच कहूं तो तो तुम इतने पॉपिलर हो इस वज़े से और कोई बैक्ग्राउंड चेक है बेरा मैंने अगरी कर लिया तुम्हारे पास जितने भी सबूत है वो और आई यूफ के बड़े बड़े नेताओं के खिलाफ प्रस्टाचार के एविडेंस यह होगा हमारे नए चैनल लॉंच का इंपॉर्टन शो अब बिग एक्स्क्लूजव तुम्हारे पांच लाग फेस्बुक लाइव से भी जाद एफेक्ट मिलेगा जब तुम्हारा इंटर्व्यू पब्लिक टीवी बेर होगा बड़े होगा बड़े होगा एंपी टीवी की कॉंपटेशन में यह जो नया चैनल तुम्हुरू करने वाले हो पब्लिक टीवी इसके इंवेस्टर्स वगरा वेल यूसी एज़ टाइटल सज्जेस्ट पब्लिक फंदिंग ही है ओकी-ओकी बिल मैं दे दूँगा गोवर्दन तुम्हारी इंकम अगरा कैसी है six-digit salary ड्रॉक करने वाले एक टेकी था मैं अचानक एक दिन I got a revelation वो भगवान बुद को मिला था ना उसी तरह नौकरी से रिजाइन करके I started devoting myself to my real work गोवर्दन दे फैमिली ओक है अच्छा बंडे मरिचो अम्मो रेक्ट वर्षा मुंभू मरिचो oh that and a wife of Molo she left me for her own good I would say my life it ne safe नहीं you know बेटी से तो मिलते हूंगे नहीं मेरी बेटी से मिलना मेरी बीवी को पसंद नहीं maybe she's right no she's right मैं एक अच्छा रूल मॉडल नहीं हूँ सच्चाई की खोज एक करियर ओप्शन नहीं है ना वाइव से अलग उनों के बात कुछ दिनों में I had a breakdown तब कुछ दोस जवर्दस्ती मुझे एक mental hospital ले गए वहां से जब लॉट कर आया तो मेरा कोई नहीं था इस रोलिंग बोलते जाओ हां येस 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 येफ को फाइनन्स करने वाला Magna Group of Companies है सब जानते हैं NPTV के एक सेंपलोई रिजू को तो पता हो गई इतनी बड़ी funding करने के ताकात रखता है ये Magna Group का चांडी Magna Group यहां का बहुत ही popular भ्राइंड है ना Finance, Timber, Steel, Gold Yes, Gold, that's my point रिजू तुमने कुरेशी अबरहम गैंग के परह में सुना है पूरी दुनिया के diamond and gold trade को को control करने वाला है infamous nexus They are backing Magna Group and hence die UF Mogambo, Gabbar Singh जैसी कहानी है ना ये सब No, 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 they exist दुनिया की सभी जगाओं में उनकी presence है Like, like the Illuminati Mr. Gordon मेरी दल्चस्पी Illuminati या Mogambo के बार में नहीं है Stephen, Stephen Thomas उनके खिलाफ क्या क्या evidence है तुमारे पास? वो बताओ Yes, Stephen, Stephen Thomas I know who he is लेकिन उनके खिलाफ मेरे पास कोई सभूत नहीं है मेरा मतलब क्या? तो फिर क्यों उस दिन फेस्बूप में लाइव आके वो इबलिस है, लिूसिफर है वगेरा कहा Goverdhan, I really don't have time to waste You won't be disappointed Mr. Riju Mr. Stephen Thomas के खिलाफ सभूत नहीं है मैंने इतना ही कहा बड़ बिमल नायर, IAF का वो कप्तान जो पार्टी का मेंबर तक नहीं है उसके खिलाफ मेरे पास इंक्रिमिनेटिंग एविडेंच है याज प्राइम टाइम में ब्रेक करेंगे सर्, इससे सेंसेशनल इसकी अलकोई कॉपिंस है तो माने पास नहीं सर्, यही ओरिजिनल है, आपको दिखाकर हाँ, good, good Okay, leave it with me मुझे से स्टड़ी करने तो I will reward लेकिन सर, हम लोग मैं बताता हूँ रिचो, you go ahead Okay, sir Bobby, we have a problem कर दो कर दो कर दो कर दो हुँ ! हुँ ! पुर्णेते चैंटे ! चुर्णेष ! मचे शड़ो, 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 लिव मी, अव्या सट्क है, वतलब साचाय की चीत होगी, whatever happens, the truth will win! ऑपन दौर, धर्वास खोलो, बखन दौर! वोबी, मैंने पनी पराणी तिम्ब फैक्टरी की साइट पर एक टीम भीची है साथ में कुछ चीजे भी वाट? कैसी चीजे? नथिंग मेजर, कुछ एक्विप्मेंट्स और केमिकल्स, आफलोड कर वालो, तास इट फैदार को प्रामिस कीवी डेट पर मैनुफाक्टरिंग शुरू करनी है इस हाई टाम वी सेट बाल रोलिंग वो इतनी जल्दी करने की जरूरत थी वाई, इस देर अ प्रॉब्लम? नो, नथिंग गुड, दे शुरून बी एनी इसे हम क्या नाम देंगे? आप भी इसे कोई नाम दे दीजे दादा अपरना पार्वती जी का नाम है तो उसका बेटा विनायक विनायक फर्ज पुरा कर दिया ये कहने का हक तुमें नहीं है, स्टीफन वो हक इश्वर का है, सिर्फ इश्वर का अपने लिए मैंने कोई भी खुआईश मन में नहीं रखी है, फादर रही बात रामदास जी के ऐसानों की वो उनके मौत के साथ ही खत्म हो गई स्टीफन, पार्टी ने जो भी कहा, उसे हम बिना संकोच मानते चले आए लेकिन ये ऐसा नहीं है रामदास जी ने जो भी शुरू किया उसे किसी के भी हवाले करना हमें मन्जोर नहीं तुम्हें हमारा साथ देना होगा हमारे दल को इस वक्त एक मार्ग दर्शक की जरूरत है नाराइन भाई, फादर भुझे किसी काम से बाहर जाना है, मैं चर्च में आके मिलता हूँ तुम्हें जाओ प्रेज दा लॉर्ड प्रेज दा लॉर्ड, गड्ड ब्लेस सब लोग खना खाकर जाईएगा हलोक ये जो कुछ भी कहने आये है, तुम सुनना स्टीफन दादा को सोचने का वग दीजे, पार्टी वाले चाहे जो भी फैसला करें, हम अपने रास्ते जाएंगे, वो अपने रास्ते रात को इंजन का आवाज आया रहा साहब, वो कोई 15-20 लोग रहें, जीप ट्रक और वो माटी उठाएव वाला गाड़ी होता है ना वो भी रहा, वो लोग के हाथ में तलवार, बंदूग, चाकूई सब रहा, वो सब अलगे भासा में बात करत रहें, वो बाहर के लोग रह आवाज आवाज साहब? तुम लोग कौन हो, यहां क्या कर रहे हो, कौन है तू, क्या चाहिए, चल लेकल, इस फ्रॉपर्टी को गॉर्मेंट ने सील किया है, किसकी इजासे तो, तुम लोग अंदर खुशा है, अरे, बहर आए क्या, चल लेकल, भाग। तुम लोग क्या देखा बताओ। स्टीफन, स्टीफन वो नहीं है, जो हम समझते हैं के इनने वहीं है, बहर अजासे पोगाओ। स्टीफन माइए झाल वाद कि बहर देखा स्टीफन स्टीफन अ जोड़ी कि शाम घराक् Latक बारखाट ग्याएड मैंग भी यह मुटवजार के अल्ड़ कांडवंगल्थी पड़िक है? वाली पोल, वालिड़कै नीर, सूर, मेटे याड़ पोर, अडगादै काल पोल, मीसमुर्कि वार इवा मुन्न, निन्नाले, यमनुक्कों, कॉल नडगो, इवा पेर, सुन्नाले, सिवनुक्कों, पड़बड़कों एकुए जबनाले येक्ट दिक्को आणु पूखे यकक चको एंगे वार्क? अबर दानागे येद्ल अप्लबबबबो! लड़बूने पोले! और प्पवनीवन! पेरासयेई! पुल्वन लिवनाईवन! कल्वने पेल्लू! अल्नावनीवन! कल्लवणिवस वेरंपोथ्थु एरून नल्लवनिवस एरून नल्लवनिवस प्रतनागा बना कंसीबका प्रतनागा बना डिर्वनिवस अधर्र, खदर्र, पिर्ची एड़िकवारादा अजाधी राजवेट्टी वीशियरिया पोरा अटंगादे, वडगुदिर, बुरुनालू, अटगादु निरुपोड, बिलयाड, बुरुपोदू, येंगादु अधर्र, बिल्दो, बुर्ण, बिल्दो, बुर्ण, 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 बुर्ण खपपम वन देरासेय एक्टेनेरू नल्लवन ईवन privileged गंडवुरें पोलं खपप सब्सायदों हो इएरासेय एक्ट वो जोना गालुआ एक्ट नेरी सेंड़ोन कर्भनें definitive नल्लवन लन निवन तेर नंबुफ्ते एक्टेन्रोन अल्यावनिवर्ट क्यों सच में मरे होंगे कम से कम छे लोग तो जरूर मने होंगे मैंने अपनी अखों से देखा था अगर तुम सच कह रहे हो तो स्टीफन को रास्ते से हटाने के लिए यही काफी है वर्मा साब हलो हलो जॉनसन जरा सुर को देना एक मिनिट होल्ड करो सुर्दरसन है लाइन पे हाँ सुर्दर्शन बोलो हाँ सर यहां कुछ भी नहीं है कल रात की बारिश की वज़े से कोई टायर के निशान भी नहीं है एक राउन और लगाऊ या फिर नहीं नहीं तुम रुको सर मैं सर से पूछता हूं वहां कुछ भी नहीं है सर एक किलोमेटर तक वहां असपास में कुछ भी नहीं मिला बुलेट केसिंग वेपिन्स मेटल डिटेक्टर यूस किया था सर नथिंग एबसलूटली नथिंग मदन प्रकाश क्या हूँ सर पुलिस वाले के आपके लिए तोने गए गुद्रे हो गया है यह डड़ बॉडी भी नहीं है निशान भी नहीं है गटर साफ करने वालों की खाकिया अलग है सर अनिमत है यह कोई मीडिय वाले नहीं है वरना हमारी तो नाकड जाती ओए चलो यहां से लेट्स वाइंड अपन को चलो ओए जो भी करो यह स्टीफिन पकड में नहीं आ रहा है कोई आइडिया है आपके पास उसके बारे में अगर कोई कोई जानता है तो वो है प्रिया प्रिया उससे बहुत ज्यादा नफरत करती है उस नफरत की वज़ा जान जाए और वो कौन है यह जान जाए तभी कुछ कर सकेंगे एक ब्रमास्त्र है अगर और कुछ नहीं चला तो मैं वहीं चलाओंगा आलोक मैं तुम्हारे बारे में ही बात कर रहा था मा को मानसिक दनाव था पिताची के सियासती जीवन के उतार चड़ा जील जाना इन सब का अजर मा पर पड़ा था लेकिन सबसे ज़्यदा पिताची को लेकर मा के मल में शक मा की विरूद को नजर अंदाज करके पिताची स्टीफन को घर में लेकर आए आपको किस ने कहा थे इसको यहां पर लेकर आने के लिए ये जिसका है उसे ले जाकर वहीं छोड़ दीजे मेरे जीते जैसा नहीं हो सकता बस एक छोटा सा सहरा देने के लिए ही तो कह रहा हूँ वो भी तो प्रिया की तरह ही मासूम बच्चा है इस पर जो खर्चा होगा उसका भी मैं इंतिजाम कर लूँगा मैं कुछ नहीं सुनूँगी स्टीफन एक साल तक हमारे घर में रहा मा उस वक्त पेट से थी मा के ना मानने पर भी स्टीफन को घर में रखा यही गलती होगे बिदाजी से मेरे आंसूओं को और मेरे बच्चो के आंसूओं को देख यहां किसी का मन नहीं पिगलेगा मन पिगलना है तो लोगों को रोना होगा नहीं तो बच्चलन औरतों को बच्चा पैदा करने कि लिए खोन के जो रखा है ना अबलाओं का सेवा घर आश रहे वहां के लावारिस बच्चे उन्हें रोना होगा कौन है? कहां से है? किसका है? कुछ भी मत पूछो, कुछ भी मत बोलो तुम खाओ बेटे हर रोज मा का रोना सुनने के बाद ही मैं सोया करती थी जदिन को मेरे हाथ हमें सौब कर मा चल बसी ठीक मा के अंतिम संसकार के वक्त पिताजी आ गये बहुत रो रहे थे उस दिन भी मुझे पास बुला कर उनका पहला सवाल स्टीफन कहा है प्रिया तो मैंने पिताजी से कहा स्टीफन जब तक इस घर में रहेगा तब तक मैं कुछ भी नहीं खाऊंगे आखिर में आठ साल की लड़की की जीद की साम ने पी के रामदास को हार माननी पड़ी और स्टीफन को कहीं और लेकर गए रैशनली इसे जिस्टिफाई नहीं कर सकते हैं यहीं मैं आज तक समझती हूँ पीपल लेवर डाय बेली वॉन थ्रू देर चुल्डरन हर एक दिन बीतने पर मुझे एहसास होता है कि मैं अपनी मा की ही बीटी हूँ वही सेंटिमेंटालिटी वही मैडनस तुम्हें जाना है लेकिन कहां आपने अभी तक जो भी किया उसके लिए मैं आभारी हूँ पर अब और नहीं रुक सकती जाना है इस बच्चे को लेकर तुम कहां जाओगी तुम जब तक चाहो यहां पर रह सकती हो यहां कोई तुम्हें परिशान नहीं करेगा यह मेरा वादा है नहीं दादा मुझे जाना है तुम्हारी मर्जी इन्हें रख लो अलोक दादा यह जहां का है इसे छोड़ के आना जे पार्वती और गणपती अपड़ना और विनायक किसी की भी पराह तुमें मिले या ना मिले यह तुम्हारे साथ और तुम इसके साथ हमेशा होने चाहिए खुश रहो इसा करूंगी तो भागवान भी मुझे माफ नहीं करेगा साथ ची को समझो यह सब तुम्हारे और तुम्हारे बच्चे के लिए कर रहे हैं आपने इस बात का खुलासा पहले क्यू नहीं किया किस वज़े से आपने पुलिस के पास शिकायत दरज करने से पहले एनपी टीवी को बताया इसे लिए पुलिस में जाने से पहले मैने ये बद चानल में बोलने का फैसला किया इस वज़े रहे हैं वहारे लेकिन सच वो नहीं है ये ये स्टीफन थामस का बेटा है स्टीफन बरसों से मेरा शोशन करता आया है दुम्या की नजरों से दूर आश्रे की आड में इस तरह के बहुत से काम वहाँ चलने है ये मैं जानती हूँ इसका मतलब है कि आपके मुताविक ये कोई पेला हाथसा नहीं है अगर ऐसा है तो आपने आप जो हमत दिखाई है उससे क्या आपको लगता है कि स्टीफन जैसे खतरना क्रिमिनल के खिलाब आवाज उठाने की और लड़कियों को भी प्रिणना मिलेगी तेरे मूं में कीडे पड़े कल्मुई सेवंटीन येर ओल लड़की के ऐसे तो क्या खर्चे हो सकते है जानवी इतने सारे पैसे कहां खर्च कर दिये तुमने मामा प्लीज चस्टॉप शाउटिंग अट मी मेरे सर में दर्द हो रहा है क्या बात है मां और बेटी के बीच फ अन स्विच ओन नपी टीवी उसमें तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है क्या है जस्ट को अल टॉक्त वाबी प्लीज मत बिगारो इसे मैं पहले भी बोल चुका उं उल्टी सीथी चीजे चढ़ा के मां से बहस नहीं करनी चाहिए जब होश में नहीं रहती है, Keep a low profile, understood? लग्यार है। बॉबी… जुआजिए… जुआ पुआ नुआ हो… बॉबी जु… बॉबी जुआ नुआ बॉबी जुआ इंट.. अटीक्स कर लें लेंग.. बॉबी जुआ अट्सका बॉबीया.. तुर्वास्ट्वट्चिते हैं ! लव हंडिल जारे हैं आयू एफ के बड़े नेता स्टीफन तॉमस पर योन छोशन का अरोप लगाया उन्ही के आश्रम में रहने वाली एक निवासी ने अन्पी टीवी के निउस रूम में उस पिवित लड़की ने अपने बच्चे के साथ आकर ये दावा किया है कि वो बच्चा स्टीफन का ही है उस लड़की ने ये भी अरोप लगाया है कि कई बार स्टीफन ने उसका योन शोशन किया है सिर्फ इतना ही नहीं, आश्रे के नाम से जो आश्रम स्टीफन चला रहे हैं, उसमें और भी कही जलत काम होते हैं, ऐसे और भी कही जाओं का खुलासा किया गया है बहुत भीड़ है, पबलिक नाकरोश बढ़ा हुआ है, हम कुछ नहीं कर सकते हैं बच्चों को बाहर मत जाने देना, कोई कुछ नहीं करेगा, पोलिस आएगी, मैं उनके साथ जाने वाला हूँ, कानून को अपना काम करने तो इसकी जरूरत है के सर, मैं तो साथ चली रहा हूँ सर, IPC 376 सिर्फ वोई नहीं, पॉक्सु एट फोर और फाइव भी है, अकडिपना के लिए जाना होगा, चलिए, चलते हैं सर, चलते हैं एफ ए करे ओए दय भजब आपन करेंगाए खिए ए एए एक रहे एए बहुवद एए लुवद एए एए, जहए, जरलिप 내नुप एए जड़ कोश़काई आरसाओक आरसाओक जड़ाँ प्लासाओक आरसाओक आरसाओक क्यारे, बड़ा ताम खुआ है तू, सरदार है तू, यहां का हेडड है तू म Dutch का लुआ है तू, यहां तू, बड़ाओ जसे! म्योज्गों है तू, यहां का है तू, यहां का अार, यहां का तू, क् coalition का नहां काय। यहां का Sofit the Tausア north तू, सक पुआ है autres यहां के प्रव तू, क्या है क्या है तू, प्षू. प्रू करेंगा। झाल झाल हलो भाजम कुछ करना है कि नहीं नहीं अबे कुछ मत करना बस एक इशारा भायचान बस एक इंतजार आएगा खुदाफिस खुदाफिस जीद इसकी क्या जरूत है दादा एक बार आँ कही है सुबह होने से पहले आप बार होंगे नहीं मैं खुद बखुद यहां नहीं आया हूँ ना ये खुद बखुद यहां से बाहर जाओगा बडाबस को रिहा करने के लिए देव पुत्र को आना ही पड़ेगा पता है ना आने दो देव पुत्र को आने दो पुत्र को आने रिए पुत्र को आना हुद याल ये खुत्र को आने देवा रिए जाने खुत्र को आने बाहर I.U.F., B.K.R., I.U.F., B.K.R. CETENRA P10! CETENRA P10! CETENRA P10! झाल। वाल। शुरू करो। जातेने, हमारे पास वक्त बहुत कम है, एक ग्रूमिंग और मेकोवर की जरूरत है, मैंने एक पियार टीम को असंबल किया है, देर रेडी तो स्टार्ट विन यूवा, दीधी, दीधी आपने इंसेस्ट किया, सिर्फ इसलिए मैं यहां आया, यह सब ड्रामा करो, इतना हैसान पीके रामदास या आईएफ का मुझ पर नहीं है, and you know that, one year, one year, मैं इनका साथ दूंगा, and if it still doesn't work for me, I'll leave. Hmm, okay. Where is जानवी? एक्जाम सार पर है ना? इस घर में लोगों के शुर शराबे की वज़े से कॉंसेंटर्ट नहीं कर रही थी, यह फिर से होस्टेल चली गई. तुम्हारे रूम की साफसफाई हो चुकी है. No, not here. मैंने एक विला हाइर किया है, at my own expense. I'll be staying there. Stephen, तुमने मुझे पहिचाना, हाँ? रामदास साफ के सामराज्य में उनके खिलाफ उठी सबसे मजबूत इनकलाबी आवाज. साथ देने वाले दगा देने पर तुल गए. तब पनादी थी अपने सियासती दुश्मन ने. मैं भूल सकता हूँ वहला, रामदास साफ के उस पसंदीदा सियासती दुश्मन को, कॉमरेड रामपाल किशन को, भावानी भावी, वो तो चली गई. अपस में लड़के चैन लूटने वाले दो बच्चों के खरण. और अब देखो, अपने ही घर के कागजात में हेरा फेरी का जूटा एल्जाम लगाके, मुझे जेल में डालती है. इससे बढ़के रहा और क्या बुरे दिन होंगे, एक कॉमरेड के लिए. सब जगह बच्चे ही परिशानी की जड़ है. पांडव हो तो बनवास जाओ, कॉरव हो तो आखों पे पट्टी बांद के चलो. अब सुना है, पीके आर का बेटा लॉटा आया है. वो दुरियोधन है या युधिष्टिर कौन जाने? आखिर कब तोड़ोगे तुम ये गुलामी की जंजीर दोस्तों. आने वाली पेड़ी तो कम सकम चैन की सांस ले. एक बात तुम्हें याद है, स्टीफन? राम दाश के खिलाफ नारे लगाने की सजा के तौर पे, जब भी मैं आश्रे में आता था, वो मुझसे ये गाना गवाती थे. कौन सा गाना? चाहे कोई भी गाये गाने वाले का खुद का कहलाने वाला गाना, यारों का भी गाना, कौमरेट का भी गाना, हाज कल I.O.F. वाले भी भूल गए हैं वो गाना. यहां गान्दी जी तक को I.O.F. वाले भूल गए, अब ये आंदोलन का इंकलाबी गाना कौन याज रखेगा? गाओ ना, कौमरेट, वो गाना हम भी तो सुने. आओ, आओ, साथियो, नई क्रांति लाएं हम, मिलके आसमा पे सूरज, एक नया उगाएंगे. आओ, आओ, साथियो, नई क्रांति लाएं हम, मिलके आसमान पे सूरज, नया उगाएं हम. आओ, आओ, साथियो, साथियो, एक दूसरे का बोज, मिलके आ उठाएं हम, प्रगति कर राह पे देश को वढ़ाएं हम. आओ, आओ, साथियो, साथियो, आओ, आओ, साथियो, साथियो. अर पुरानी बेडियों को आगे बढ़के दोड़ु दो मुठियों में बंद है जो आग उनको खोल दो चुपका भी रहना नहीं जुल्म भी सहना नहीं गर मिलेना अपना हक तो आगे बढ़के चीन लो चीन लो बढ़के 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 बोड़के प्रेश में बसाओपके तो आगे बढ़के लो हुँच नीच भेद भाव छोड़के गले मिले राह बंती जाए खुद्ब खुद्च धरसे हम चले राह बंती जाए खुद्ब खुद्च धरसे हम चले एक नहे समाज का पल सवार याज का मिलके कोशिशों करें तो पधरू पे घुलखिले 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 उआ बंती जाए बंती ऑजब मुझे जाए खुद्च गाए खुद्च अलगे दुलखिले क्यों परो देख़िले तारिय लूग नहीं कि अड़ संगेश नियूगा, सब्सक्राइब। दोगा थॉपर के बारा भूने सूर्पाने, बनी कोफे ब रहें जाती हैं, भूने बहुते हैं रखाने हैं, प्रिया, प्रिया हम जाती हुए रहें जा है को मिलिए और भाएं. कर दो कर दो एक दम पीके आर की तरह शान से चलके आ रहा है ना अब जा अताली अब जावाद जावाद ना नमसकार नमसकार जतिन नमसकार डेट सो साल पुरानी बढ़िया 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 परंपरा पालने वाली एक पार्टी को मारदर्शन देने का सौभाग्य मिला इसलिए सरवेश्वर का और उससे ज्यादा आयूएफ के हर एक नेता गंग का और कार्य करता का मैं अभारी हूँ अरे ये किया ये तो हिंदी भी नहीं बोल पाता भाई तो क्या हुआ हमारे हाई कमांड में जो हैं वो सब हिंदी अंग्रेजी सीकर थोड़ी नेता बने मुझ पर विश्वास करने वाले आप सभी के लिए मैं अपना पूरा जीवन समर्पित करता हूँ ये मेरे लिए एक महत्वपूर्न उत्तरदाइक है आइपेड क्यों बन कर दिया वाट सी दूइं वेल दाट वस्माइपेड स्पीच ये क्या मेरी हिंदी इतनी अच्छी हिंदी नहीं है है ना जैसे ही मैं यहां लैंड हुआ मेरी पहली मुलाकात यहां की एक फेमस इमेज मैनेजमेंट ग्रूप से हुई उन्होंने धोती पहनाना सिखाया मुझे हिंदी बोलना भी सिखाया मुझे डाट से सिमिलारिटी होने के लिए मेरे चहरे पर बदलाव ले आए बोलो पके हुए ये बाल अटलीस सम उफ यू मेह रियलाइस मेकप है ये चश्मा I don't really need it वाट से हुआ कला मभी धोती पहनना जाने बगेर हिंदी में बात करना जाने बगेर PKRamdaas का बेटा जतिन रामदास आप लोगों के सामने खड़ा थोड़ी होगा मुझे धोती पहननी भी आती है और विरोधियों की धोती उतारनी भी आती है मुझे हिंदी बोलना भी आता है और जरूरत पढ़ने पर दो-चार गाली देना भी आता है लेकिन लेकिन आई यूएफ के नेता बनने का मैं काबिल हूँ मैं उस लायग बन गया हूँ ये मुझे यकीनन थाबित करना होगा इसके बावजूद एक बात मैं जरूर कहूँगा डाइट के जरीए आई यूएफ ने आज तक जो भी नाम कमाया है उसमें छोटा सा ही सही मेरा भी योगदान है वो क्या है पूछिए गर्ल्स पूछिए ये ऐसा वक्त है जब आप लोगों की आवाज गूजनी चाहिए गो ओन आस्मी वाई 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 विकॉस बिना मा के पलने वाला एक बच्चा होने के नाते बोर्डिंग स्कूल और विदेश में तड़ी पार किया गया एक बच्चा होने के नाते हमेशा अकेलापन महसूस करने वाला एक बच्चा होने के नाते अपने बाप से मिलने के लिए जित करने का और उनकी गोद में खेलने का मेरा हंग बनता था लेकिन वो मैंने त्याग दिया इस राज की इस पार्टी की और आप लोगों की सेवा करने के लिए पीके रामदास को जो कीमत चुकानी पड़ी वो उनके बेटे का मासूम बच्पन था और मैंने वो दे दिया मैं आप लोगों को किसी और से बिलाना चाहता हूँ अब तक शादी नहीं की इसलिए उसे पत्नी नहीं कह सकता लेकिन हर माइने में वो मेरी जीवन साथी है मीट जैकलें लेकिन गोरी माम से भी जादा हमारा भाई गोरा है हाँ यही तो आई वे है जो आई वे के साथ है और जो खिलाफ है उन सभी के लिए मैं यह कह रहा हूँ आने वाले चुनाव में जतिन रामदास भी लड़ेगा पीके रामदास का बेटा बनके नहीं इस टेट के सभी परिवारों का बेटा बनके सभी भाई बैनों का भाई बनके और सभी यारों का यार बनके मैं यही रहूँगा हम जीतेंगे हम ही जीतेंगे जै हिन जैसा हम चाहते थे सब कुछ वैसा ही हो गया रोड़ा बनने के लिए अब स्टीफन भी नहीं है अब हमें जरूरतें पैसों की तुमने जो प्रामिस किया था वो फंड वर्मा साहब जटिन रामदास आएगा कहा था मैंने जटिन रामदास आगया फंड आएगा कहा था मैंने फंड भी आएगा प्रामदास आएगा प्रामदास आएगा झाल झाल वाल कर दो झाल झाल कोई आरा है लत्या कोष्ट काड़ है बंदूख हत्यार से बंदर ने कर जाओ जाओ जल्दी झाल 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 बंदर जल्दी कर दो ही खाए भाए थाए ज है? प्वार्ज सप्वार्ण अश्मी देए ने फिरillon है मैने लाड एक और एक तरी बारे में बाउच सुना है दिखार क्या हो खार सकता है? आमार! मार! मार के दिखार? मार! All clear तीनोंका हो गया खुदा निगेबान भाईजाम निगेबान साहित लेट्स गो! ए spend the day वां मेरे प्लाकाः मकांट निगेबान भी एक wealth भी उक्षण अबदू हुआ भी लिसीन रायस भी डायस भी खवाय frustrating पर किसके लिए किया यह नहीं पता साथ दिन के अंदर स्टीफन थॉमस को जेल से रहा कर बाना होगा स्टीफन को जेल से वाई फो वाट Bobby, हम जायद मसूद के अगरूद का मुकाबला नहीं कर सकते उनकी दिमान नहीं मानी तो ना सिर्फ आगे की फंडिंग बंद हो जाएगी बल्कि अभी जो पैसे को दिये वो सूद समय त्वेडरों को तुम ही लटा ले होगे And remember, you have only seven days to release टीफन Seventies Bobby, what happened? Give me one good reason not to kill you Fedor, I can fix this. I will fix this तुम्हारी मर्जी से किसी को गिराफतार करना पार्टी से बर्खास करना फिर उसे शामिल करना तुमने समझ क्या रखा है, यार? माना, I.U.F को पैसों की जरूत है इसका ये मतलब नहीं कि तुम्हारा फेका हुआ कचरा उठाने वाली मुंसी पार्टी की गाड़ी है ये पार्टी मेरे साथ रह सकता है तो रह नहीं तो सबसे पहले तुझे नीचे धकेल के तेरे उपर ही महके होंगा समझ गया ना वर्मा तुझे कैसे बता कि मैं यहां हूँ दुनिया वालों का इलाज तुम्हारे अस्पताल में और तुम्हारा इलाज यहां आईरुएद में होता है मैं यह नहीं जानता क्या हां खेचाई बनकर मुद्देपया गुरू राजनीती में हाथी जब मस्त हो जाता है तो उसे मीठा खिलाते हैं क्या क्या या तो हाथी को महावत की सुननी होगी या उसके मस्तक पे मार के गिरा दिया जाए यही तो सही तरीका है ना स्टीफिन के बारे में बोल रहे हो वो ना हमारे काबू में रहेगा और ना ही तुम्हें मिलेगा बेकार में पहाडी इलाके से एक और क्रिश्चन सहयोगी पार्टी को क्यों पाले हैं तुम्हारा मतलब मैं अच्छी तरह से समझ गया वर्मा वैसे मेरे लड़के हैं वहाँ सेंट्रल जेल में लेकिन अगर जेल में ये काम किया तो कम से कम उमर कैद है इसलिए रकम बहुत बड़ी होगी एक पुल इस तरफ और उस तरफ दोनों के लिए होता है ये पुल भी उसी तरह चलेगा निक्टा दो सुपारी पार्टी के तरफ से मेली ये भासकर राई के तरफ से स्टीफन भाई तुमसे हमें कोई दुश्मनी नहीं है लेकिन उपर से ओडर आया है उससे टाल नहीं सकते है ना हम लोग खून करने का ओडर बोलो क्या करें खून करने का हुकम है तो खून करना चाहिए सर वो मंगलारुस के आदमे श्टेफन को करपेंटर रूम के अंदर तो फिर वो शटर को बाहर से बंद कर दो सर बंद कर दो बंद करते हैं बंद सर ze Mississippi कर दो कर दो दो. खुँँँँँ झुँँँ झाव चिं झाव झावफ झावफंद हम भृफ। झाव झाव झावफंद झाव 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 जिसे फिंग हम व्हो ट्सूपड़ी न सिर्फ। अखब रहार पहार कि अपास है कि अक ही तो धफार कि अक हा बना है उप पर यादप और वाद पर बमें पर यथाद अबे बना ही तो सक्रित अटना बमेशना यादा याद जब अ कि अजए बना है वुछ रादरो राइ बगाद ये टादर शो कर दो कर दो जानता हूँ लेकिन मेरे मार्शेल आट्स में वार की गिंती नहीं, गहराई की एमियत है. बास कर रहा है से बोल देना, स्टीफन से डरने की जरूरत नहीं. अब मैं राजनीती में नहीं हूँ. एम्बिलिस को पुलाओ. स्टीफन, मैं तुमसे माफी मांगने के लिए आया हूँ. I.U.F. और हम सब ने तुम्हारे साथ दगा किया है. मॉबी ने हम सब को बहका दिया था. अब राम भाई का बेटा आ गया है. और उसे पबलिक सपोर्ट भी है. यकीन करो. तुम्हें पार्टी कभी नहीं छोड़ेगी. मुझे पता चला यहां क्या क्या हुआ. वो भासकर राय की कर्तूद. लेकिन तुम्हें बाहर निकालने के लिए मैं पूरी ताकत लगा रहा हूँ, स्टीफन. तुम बस बॉबी से चोकन ना रहना. वो साप है. जहली ला साप. तुम्हें सीधे रास्ते से आने जाने की आदत है. मगर बॉबी जैसे आदमी को सीधे तरीके से नहीं मार सकते हैं. फिर कैसे मारे वर्बसाब? आ, बताता हूँ. बचपन में एक रेल की पटरी के एक तरफ मेरा घर हुआ करता था और दूसरी तरफ मेरी स्कूल. साथ पढ़ने वाला तैसिलदार का बेटा नासूर था. परेशान होकर मैंने उसे एक दिन पीट डाला. बड़ा हंगामा हो किया. स्कूल वालों ने पिता लोट रहे थे. मुझे चुपचाप मायूश चलता देख पिता जी ने कहा, बेटा महेश, हमसे भी कोई ज्यादा शक्ती शाली कोई हमसे टकराने आ जाये. तो उससे लड़ने का एक सलीका होता है बेटा. अब देखो, वहां से रेल गाड़ी आ रही है. माननो कि तुम तैस हसी मजा करते हूं, मैं मस्ती से चलते जाओ. जैसे ही रेल गाड़ी पास आए, उसे हलके से कोहनी मारो और धक्का देदो, खेल खता हूं. हम पे कोई शक नहीं करेगा, और रेल गाड़ी अपना काम करके चली जाएगी. राजनीती में आज भी मैं पालन करता हूं, पिता ज साब. लेकर एक छोटी सी प्रॉब्लम है. आपका बाप नहीं है, मेरा बाप. तो कौन है, तुभारा बाप? वैसे वो बीके रामदा सी ऐसा सुना. जाओ. तब उन्होंने वैसा करने के लिए कहा, हमने किया. अब ऐसा करने को कह रहे हैं, हम ऐसा करेंगे. जो भी करेंगे, फाइदा हमारा ही है. लेकिन अगर अब मैंने बात पल्टी तो, क्या वो मुझे और मेरे बच्चे को छोड़ेंगे? तुम खामखा, डर रही हो पड़ना. कोची जाकर ये काम हो जाए, उसी रात की फ्लाइट से तुम्हें और बच्चे को मैं दुबई बेज दूँगा. वहां तुम्हारे लिए नौकरी, रहने का इंतसाम, और दस हदार देरह माइने की सेलरी. बस ना? फिर भी दुबई तक मेरा और बच्चे का के लिए जाना. अरे मैं भी वहां जल्दी पहुंच जाओंगा ना? तुम ज्यादा कुछ मत सुचो. वहां जो कुछ भी तुम्हें बोलना है, मैं लिक कर देता हूं. उस दिन की तरह अच्छे से रट कर बोल देना, ठीक है? तुम्हें निकल रहा हूं, गाड़ी पेज़ दूगा. अलोक, एक बार बच्चे को नहीं देखोगे? आज तो मुझे बहुत से खांग करने बाकी है, फिर कभी आकर देख लूँगा? इसके रूम मेट ने बताया कि हॉस्टल रूम के बात्रूम में ये बेखोष पड़ी हुई थी, जानवी है पता चलती ही यहां ले आई. और ये हाई प्रफाल केस निवड़ी आना है, लेस्टी ने द्रग आना. टेस्ट रिजल साने में टाइम लगेगा. बीच में जब हो पता नहीं बच्चों को ये सब कहां से मिलता है? आज कल ये सब रेर नहीं है. दज रूम मैं. प्लीज गाम. मैं उससे अकेली में बात करना चाहती है. शूर्ट. सुबज अब मुझे कांटक्ट नहीं कर पाए दब होस्तिल बाड़न पानिक हो गई और पोलिस को इंफरम कर द्या मैं. इस तरह पकड़े जाने पर जब खुद के पास कोई जवाब ना हो तब मा और बाप पर इलसाम नहीं लगाया करते नुर बाप यूनो वट आपन्स तो में इन आप आपस तो में आपस? वहां में क्या अभुकत रही हूं कोई अंदाजा है तुम्हें? बॉबी यॉर बॉबी यॉट रीट्स में लेक अ सेक्स्टाइ वट वट जानवी कुछ भी बोलोगी तुम बॉबी ते तुम्हारा सगी बेटी से ज्यादा लेकिन मैं अभी कोई बच्ची नहीं रही जब कोई मुझे छूता है तो उसके मन में क्या है? वो समझने की मैचॉरिटी है मुझ में हेल्प मी इमा लुप में, लुप में इमा अर वे लोगी रहाँ नहीं अर वेला कोई नहीं अगर स्टीफन थॉमस का नाम नहीं लिया तो मुझे और मेरे बच्चे को मा देने की धमकी दी थी मेरे बच्चे का बाप स्टीफन थॉमस नहीं है स्टीफन तो मेरे सगे भाई से भी बढ़कर है स्टीफन भाई साब से और आश्राय में रहने वाली सभी से मैं माफी मांगती हूँ शरत आस्क हर किसने उसे धम की दी थी I need a name पूछो उसे वाले स्टीफन भाई साब ही थे मतलब बिना किसी जुरम के स्टीफन तॉमस जील की सजा बुगत रहे है यही कहना चाहती है स्टीफन भाई साब तो दे होता है जितनी जल्दी हो से के उन्हें जील से बाहर छोड़ देना चाहिए इससे अच्छा काम तो पूछा है, Sanjeev I'm gonna burn each one of these awards and citations हमारे कितने सपने थे इस चानल को लेकर And look at you politicians के influencer media को कैसे बचाना है इस टॉपिक में PhD करने वाले Dr. Sanjeev Kumar, CEO NPTV अरुन्दती, पिछले 15 सालों से हम एक साथ रह रहे है इन 15 सालों में हमारा स्टेट जिस तर से बदला है उस तर से कोई स्टेट नहीं बदला Times have changed, so have we 45 crores की NPTV की आज की liability है जो पैसे देता है उसके तलवे चाटने के अलवा इस तेश की media कुछ नहीं कर सकती Idealism, my darling, is dead तुम सोही नहीं I'm, I'm sorry, Preeya अब तक तुम सारी बात जाँ गई होगी नहीं क्या हुआ तुम्हें जानवी, जानवी के एक्जाम्स का खातम आने वाले ओप, मानवी, आनवी, मानवी, मानवी, तुम्हे बदानाएं छाटाएं, बच्वाशी अचिए, मानवी, आनवी, में तुम्हें बतानाःँ चाहता था, बद… गएनभी में देखईं अध। मैंने से सम्झाने की कोशिष की I tried to help her but everything I said just मेरी बच्ची को छूएगा तू मेरी बेटी को तुझ पर विश्वास किया मैंने I trusted you मेरी बेटी को मेरी बच्ची को छूएगा तू छूँगा छूँगा जानवी मेरी बेटी नहीं है तेरी बेटी है So frankly I don't see a moral issue here You're welcome to do what you can अबने छोटे भाई से बोलेगी बोल या अपने वर्मा अंकल से बोलेगी या भेर जाके पुलीस को बोलना है बोल लेकिन उससे पहले प्रिया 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 वैसे ही तुझे और तेरी बेटी को कैसे हटाना है वो भी मैं जानता हूँ अब स्टीफन को यहां लाने की क्या फरूरत है पच्चीस साल के बाद अब वो आपकी ऐसी तो क्या मदद करने वाला है मेरे बच्चे हमेशा मेरी बातों के मताबिक चलें ऐसी जिद मैंने कभी नहीं की जब तुमने जैदेव से शादी करने का फैसला किया तब मैंने मना नहीं किया वो इसलिए नहीं कि वो मुझे पसंद था इसलिए कि वो तुम्हें पसंद था लेकिन जैदेव नहीं है बॉबी मेरा जी घबरा रहा है बेटी कभी भी तुम्हें ऐसा लगे कि तुम्हारे सामने तुम्हारी दुनिया तबाह हो रही है तब मैं रहूं या ना रहूं तुम्हारी मदद के लिए सर्फ एक आदमी होगा स्टीफन तुम्हारी जाओगे तो अमारा क्या होगा सब लोग है ना रोजी फूल मती मौसी और दीदी लो और अगर गया भी तो सब के लिए जनम दिन पर क्रिस्मस पे दिवाली पे सब के लिए तौफे बेजूंगा दादा चुनाओं में आपके बदले मैंने इसले खड़ा होना कबूल किया क्योंकि यहां आपकी शुरू की गई बहुत सारी योजना है वो सब रुकनी नहीं चाहिए ना आपकी गयर मौजूदगी में वर्मा और दूसरे लोगों ने मिलकर अपने कुछ लोगों के जरिये यहां नलमपली का काम का जाड़ अपना चाहा अब यह सब हम उनके हवाले कैसे कर सकते हैं दादा मुझे आपका शिरवाद चाहिए चलो खुश रहो तो मैं जरा पार्टी ओफीस होकर आता हूँ बच्चा ठीक तो है ना जी जी दादा अपर्णा का बच्चा अच्छा तो है ना हाँ अच्छा है चलो अच्छा है जाओ हाँ स्टीफन मेरे आप रिया मुझे तुमसे मिलना आप प्राणा आप रिया आप अच्छा आप रहाँ रामदास साहब ने मुझे बताया था कि कभी ने कभी ऐसी एक मुलाकाद जरूर होगी और इस मुलाकाद के लिए यही सही जगे है यह चर्च, यह सेमेटरी हम दोनों के दिल में रामदास साहब के लिए एक ही जजबात है प्यार और इस्जब के उनका परोसा खाना खाकर मैं बड़ा हुआ हूँ उनके एहसान के बदले मैं कुछ भी करूँ वो कम है आज मैं जो भी कहूँगा तुम सुनोगी यह मैं जानता हूँ मेरा बाप जो बच्पन में ही मर गया था उस पर नकसलाइट और नास्तिक की मोहर लगा कर यहां कबरिस्तान में ज़रा सी भी जगे नहीं दी इस चर्च ने आखिर में उनकी लाश को कहीं और दफना न पड़ा और देखते ही देखते हैं चर्च खंडर बन गया बारा साल की उमर में जब मा मरी तो रामदास साहब मेरे सामने प्रकट हुए एक मसीहा की तरह मैं जाता था कि हमारी इस मुलाकात का एक कवा भी होना चाहिए मेरी मा क्या कहने चाहती हो हुए मैंका प्रकव प्रकवा तरह एक और बात कहनी थी तुम्हारी बेटी के सारे कालर कार्ड मेरे पास है मैडम सिटी के सारे ड्रग पेडलर्स के साथ जानवी कॉन्टैक्ट में रही है जैसा मिलना है वैसे मुझसे मिलेगा मैं बुलाओंगा जब केंटी बजेगी तो बुलाओंगा ओए मदन तेरी तो चांदी है अपनी सारी परेशानिया मुझे बता दी ना अब जाओ मैं सब देख लूँगा अब मैं लोटके नहीं आओंगा फादर शायद फिर कभी मिलेंगे भी नहीं मैं एक ऐसा सवाल करूँ जो मैंने तुम से पहले कभी नहीं किया तो जब आप दोगे पंद्रा साल की उम्र में यहां से जाने के बाद लोटने तक 26 साल तुम कहां थे ये सामने जो इशू मसी है इन्होंने गलिलिया से जाने के बाद बाकी के 18 साल कहां गुजारे थे उन्हीं के लिए पूरा जीवन त्यागने वाले आपने कभी पूछने की कोशिश की जब वो जवाब देंगे तब मैं भी जवाब दूँगा अब अगर मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछू जो मैंने पहले कभी नहीं पूछा था फादर तो आप जवाब देंगे पीके रामदास उर्फ पीके आर क्या मेरे पिता है तुम चर्च में जाके अच्छे से प्ले करो स्टीफन जाओ रामदास मुझसे मत चुपाओ क्या वो तुम हारा बेटा है रहने दो जवाब नहीं चाहिए नहीं आप जवाब मत देजे अब अगर लौटने का इरादा नहीं है तो यहाँ कंफेशन करके मन का शुथी करन करके जाओ कंफेशन तो किये हुए पाप के लिए होता है ना फादर जो करने जा रहा है उसके लिए तो नहीं ना गाड ब्लेस अंप्रेस दे लौट अलवेस गाड ब्लेस यू मारी जाए जिस गाल को मेरे हाद छूने चाहिए उस पर ओए क्या होट है सर जी यह एरिया इतना ठीक नहीं है जरा संबालेगा क्यों बिना वाज के करने के लिए कह रहे हो चल बे सर जी अगर कुछ प्रॉब्लम भी तो मैं हौन बजाओंगा ओए चड़ोए उसकी कोई जुरूरत नहीं तो खाना खा गया और आराम से आरा मुन्नी बदनाम होगी आज मेरे लिए के तने दिनों की तमन्ना है गाउमती एपिसोड बार बार चला के देखता हूँ लाइट ओन ही रहने दो तुम्हारे लिए प्रॉब्लम तु नहीं है ना सवाहे इंतिजार की कड़ी अब ख्थम हाँ? कबाब में हड़ी मैं देख क्याता हूं जानू हम यू गया यू आया हाण अजाँ पाराँ भुटारे कि अजता है पाराँ पुटा पुटारे रिए कि अजता है Woah लगो को चलबा, शुरब चे कि अरुग, टिस भा झboys ढद हो, तिस भाने, वह जञासी वा से तरी, वा जड फसा कि झों झों को यह को, प्तार वुह झों कि झोळ जडшा कि आग ही तूने मुझ पर हाथ उठाया, वो तो मैंने दिल पर नहीं लिया, लेकिन तूने रामदास साहब के परिवार के साथ खिलवार किया, वो मैं नहीं सह सकता. तंबी मैल्वाहनो, नए थले इल्लडा, थले इडुक्करवे. तंबी मैंने जो वादा किया है, वो फंड्स नहीं मिले तो, मैक्सिमम एक महिना, अधिवाइस, वीलाव टो शट्शो, मुझे लगता है, यही से ही रहेगा, कम से कम इस फ्रेस्टेशन से तो बच सकते हैं, कहना असान है. स्टीफन, वाट दे हेल, हाँ, सच बूलना जिनका उसूल होना चाहिए, वो सिर्फ जूट के सहारी जीवन बिता रहा है, वाट दे हेल, स्टीफन, वी ओवियो एन अपॉलोजी, अपरना के कन्फेशन्स को जैन्यून सब्सक्राइब, राजनीती और मीडिया, एक हड़ी के टुकड़े का दोनों तरफ से चूसने वाले दो भेडिये हैं, कुछ दिनों के लिए उस हड़ी के टुकड़े का नाम था स्टीफन थॉमस, इट सॉल राइट, एन्पी टीवी का एक फंडिंग इशू है, यह मैं जानता हूँ, बिमल नायर जिसने फंड देने का वादा किया था, वो मुकर गया, तुम्हारा कर्जा, मैं अभी चुका दूँगा, लेकिन आज के बाद प्रिदर्शनी रामदास जो कहेगी वही होनी चाहिए, तुम्हारी एडिटोरियल पॉलिजी, एन्पी टीवी के फंडिंग इशूस जैसे आप समझते हैं, यू आप मेशेज, 45 ग्रोर्स? हैपी? और ये डील एन्पी टीवी के सीओ डॉक्टर संजीव और चीफ अडिटर अरुन्दती संजीव और मैगना गुलूप के चंडी के साथ नहीं है, मेरे साथ हैं. इस डील इस विद देवल. स्टीफन, शर्ट पे खून का दाग? किसान हो ना मेडम, कुछ खर उखाड रहा था। जदीन, तुमारी गाड़ी में एक बॉक्स है, उसमें चुबी फोल्डर्स और फाइल्स है, वो तुमारे लिए हैं. जीदी, भालो? अब्दूल, मेरा यकीन करो, स्टीफन आक्टिव पॉलिटिक्स को हमेशा के लिए छोड़ चुका है. पूरा I.U.F. मेरी मुठी में. जदिन रांदास, PKR's son is my puppet. I promise you, तुमने जो पैसा खोया है, वो सूच समीथ मैं लोटा दूँगा. We are on. Just move the funds afresh. हाँ, बोल. वर्मिन पॉबे. इन डॉकिमेंट्स की कॉपीज, मैंने NIA और Anti-Narcotic Squad के हवाले कर दिया है. Indian Penal Code, Chapter 17, Offenses Against Property में शामिल 84 section के हर एक single section के मताबिक, विमल नायर एक अपराधी है. Drug Pedaling की बात कहूं तो, NDPS Act के हितिहास में ही, ये शक्स एक Classic Offender है. वो Land Deals जिसमें दीदी का नाम है, भले उनकी जानतारी के बगएर है, फिर भी उनके signature के जरिये उन्हें भसाये गए इन्लीगल डील्स की निश्पक्षता से inquiry होगी, ये मैं वादा करता हूं. इस गल्दी की जो भी सजा होगी, उसे मैं और मेरा परिवार सुईकार करेंगे. Mr. Vimal Nair is an anti-national criminal. Hello. तुने सुचा मुझे दगा देकर तु महां राज करेगा. अगर मैं तुझे बुलाना जानता हूं, तो तुझे खात्म करना भी जानता हूं. तुझे किसने कहा कि तेरे बुलाने पर मैं आया हूं. मैं आया हूं अपने भाई के कहने पर. अब्दुल जस्ट, जस्ट गेप में तु मॉल्टिफ्स. एक चॉपर, स्पीड लॉंच, एनिधिंग. वहां से इल फाइंड मावे तो दुबाई. मुझे थोड़ी सी महलत दो. इस पीच मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा. मैंने कहा था ना बॉबी, अच्छी तरह सोच समझ कर ये खेल शुरू करना. अब यहां से जाने के लिए तुम्हे फेडॉर की मन्जूरी चाहिए. एंड ही बैक टुनाइट. वर्मा जी, इन फाइलों में जहां जहां बिमल नायर का नाम है, वहां वहां महेश्वर्मा का नाम भी मौजूद है. फिर भी मैंने इसका खुलासा क्यों नहीं किया जानते हैं? आपके 40 साल के सियासती तज्जूर्बे की मुझे जरूरत है. आज से मेरा कहा मान कर अच्छे बच्चे की तरह मेरे साथ रहेंगे, तो इन फाइलों की ओरिजिनल कॉपीज दुनिया के सामने आए बिना मेरे लॉकर में सुरक्षित रहेंगे. विल्कुल, ऐसा ही होगा बिटा. अच्छा, वैसे एक बात कहना तो मैं भूल यह. पुरानी वो रेल की पट्री, घर, स्कूल, सामने आने वाली रेल गाड़ी, हल कैसे कोनी मारना और धक्का. आपकी यह पुरानी फैमिली ट्रिक मुझ पर आजमाने का मन करें, तो पहले से बताईएगा, ओके? स्टीफन थॉमस का बाप कौन है, यह जो आपका शक है, वो रहने दीजे. मैं स्टीफन का ही भाई हूँ. कल सुबह एरेस्ट वारंट के साथ, NIA टीम मुंबई में लेंड करेगी. उससे पहले मुझे वो चाहिए, वो भी जिन्दा. होजाएगा भाईजार। अपना नहीं रहा है, अपना साया। यह हवा मुली नहीं कोई भी इस घंदे में गल्ती भी है सही। दुनिया का है क्या जो कहती है कहे। इस चसकी की भी दवाई है गही। जीवर के अब जीले भीरे दिबारे की दादेरे, रोके ना कोई हमको यहा। सारी जन्जट भूलादेर, खोड़ी सी फिलादेर, युही भूमे दूमे ये जहा। ओ यारा, रफ्तारा, नचे नचे, डंकारा, बाजे बाजे, धूम्दणा के, धूम्दणा के हा। दिवाने सारे रफदारा नचे नचे डंकारा बाजे बाजे आके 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 हाँ ओ यारा रफदारा नचे नचे डंकारा बाजे बाजे दूंदना के धूंदना के हाँ तीवाने सारे रफ़कारा नचे नचे डंकारा बजे बजे आके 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 हाँ यह माम बोले नहीं कोई भी इस घंदे में गलती भी है सही में बजे में गलती प्युदा हा हाँ थो जाहिर नहीं कोई देखरा अचे घंकारा जहर दो सही घंक से तो झाल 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 शैतानी नियतों से पीछा छुडा के जाने कहां तु जाएगा जाए जाहां भी जाहे साए मेटे धोखा ही धोखा पाएगा घिर घिर खोल पितार दुनिया तारी भाण में जावे मेरे ताल पे गारे गारे हां अहां शैतान आपान रहारे सबके अमने खेल निराले कोई भी कोई भी हारे ना तु तु छोखा है नाचे रहा आपदंप्राह नाचे रहा बाजे धूंदना में, धूंदना में, धूंदना में दीवाने सारे रहाततर नाचे रहाततर ड्ढदंक्राह बाजे रहाततर चालो, गली पे कोई भूच़ quelle बंदुक निगालो, जलो जल्ली एंद अगम爸爸, मैं तela, मैं लिंगा मना रिएको में ब辿li भ long Minnie युरमो झाल ुरमो झाल ुरमो ak मैं अजाण cialент कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो नेलुटो आपातします कि दो सिरह चरहरे रस्ता कैसा मोढ कहा तरए जारा भी जाने ना के दूज़ क्या हब डी वाने सारे रवतार था नचे लंग लंक नचです ओ यारा, रफदारा, नचे, नचे, तरिकारा, बाजे, बाजे, धूम्दना के, धूम्दना के हाँ, तीवाने सारे, रफदारा, नचे, नचे, डंकारा, बाजे, बाजे, आके, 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 हाँ जए और जए उयाँ अपनाजे टंकार बाचे बाचे दूंदाना के धूंदाना के हां तीवाने सारे रफ्तार बाचे नाचे दंकार बाचे बाचे आपके, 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 हाँ आपके, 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 आपके यहाँ मामोली नहीं कोई भी इस भंधे में गल्ती भी है सही जी भर के अप जी ले भी रे दिवारे की नादे रे रोके ना कोई हमको यहाँ सारी जंजड भूला दे रे धोड़ी सुपी नादे रे युही घुमे जुमे ये जहाँ जब में बढ़ा करूड जो खेरा आपना सारी जो खेरा आफ दाला नाचे नाचे धंड któ prata आब आपना गे बाश दुंढा केः जी वाँ जाड़ी सारे क्ये कार्श Professor अर्श्या के कहि क्यों जो जोस्पी टुमे क्यों tut आपने के क्यां सारी कर्ण理 वारे खेरा एक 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 हाह एक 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 वकार्वानोग अएकलै लगन दो ekłem प्रड़वस्य कि इस ही लोगट स्टीफिन, प्रिया, बोबी मेरे सामने है, मुझे क्या करना है? बोबी, तुने कभी शैतान को बाइबिल सुनाते देखा है? इजी केल 2517, ओल्ड टेस्टेमेंट बुरे लोग अपनी खुदगर्जी और कठोरता की वज़े से सत्य के मार्क पर चलने वालों पर चारों तरफ से हमला करते हैं इस अंदकार की गहराई से उन अच्छे लोगों को बाहर निकालने वाला पुर्ण्यात्मा हो जाता है क्यूंकि वो वाकई अपने भाई बहनों का रक्षक और राभट की उन भीडों का मार्क तरशक बन जाता है इसलिए मेरे अपनों को जहर देकर मिटाने की कोशिश करने वाला चाहे कोई भी हो मैं जाला मुखी की तरह उन पर फट पड़ूँगा और मेरे बदले के लावा में जब वो जलेगा तब उसे पता चलेगा कि मैं ही उनका राज है एक मात्रव राजा बीमल नायर की मृत्ती हो गई केरला के भूत पूर्व मुख्यमंत्री के दामाद और एनराई उद्योगपती बीमल नायर की मुंबई में संदेज अनक साचार्य में मृत्ती हो गई वे ची आलिस साल के थे पूलिस सूत्रों से पता चला है कि मुंबई के धारावी इलागे में अंडरवल वालों के बीच हुए मुट भेड और गोली बारी में बीमल नायर समेथ 10 लोगों की मौत हो गई पूलिस ने ये भी बताया है कि अभी तक पता नहीं चला है कि पिमल लायर वहां क्यूं और कैसे पहुँच गई उनकी लाश पोस्मॉटम के लिए अंधेरी गौर्रमेंट हॉस्पिटल में भेज दी गई है पोस्मॉटम के बाद जल से जल उनकी डेद बॉड़ी उनके रिष्टेदार कभी कभी जो दाना पानी मिलता था वो भी चला गया वैसे भी मैं कर पारटी आफिस में सबके सब जासूस हैं साला किसी का भरूसा नहीं कर सेते हैं हमें एक होना है मुकिष वर्मा सहाब को हीं हम आगे लाएंगे वर्मा साहब साथ होंगे तभी हम जयतिन को हटा पाएंगे और फिर जब पुड़्दा मरेगा उसके बाद हम दोनु ही रहेंगे पारटी में ये तो सही है अब ऐसा कुछ करेंगे तभी तो हम टिक पाएंगे पर उसके लिए रोकड़ा देने वाला भी तो कोई होना चाहिए ना पार्टी की फंडिंग के जुगाल में लेगे बॉबी साहब भी उपर पहुँच गए हाँ, एक आदमी है, मैं पूछ लेता हूँ कौन है? हाँ, सर, जिसकी बात की थी वो साथ में है, जी, देता हूँ लो, कौन है? तू सारी बात डीटेल में समझा दे हलो, अलोक स्टीफन दादा, आप का में दादा अलोक, तुमने मेरे साथ एक गुनाह किया, उस गुनाह की मेरी किताब में सिर्फ एक ही सजा है उखेश? इतने दिन से उस तरफ रहके धोका देता रहा, तो तुझे लगा नहीं? कि इस तरफ भी ऐसा कोई होगा? हिसाब बराबर करने वाला? कि अगा और यंद समाल रहा है कि रहा है आओ आन्दर जा धूँ Milan, a small state in Italy, was ruled by a duke named Prosfero. यह तुमारे लिए है. प्रिये गुवर्धन, आपने मेरे बारे में जो समझ रखा है सब सही है. यह राज्य जिससे नहीं डरता था, लेकिन डरना चाहिए था, वो जहरीला साम, किंक कोब्रा, मैं ही हूँ. और आपने जितनी भी दूसरी खोज की है, वो सब सही है. आपने अपने लिए जो मार्ग चुना है, उस पर चलते रहिएगा. सत्य की खोज करने वालों की इस देश को जरूरत है. जब आप ये खत पढ़ेंगे, तब बिना आपकी जानकारी के एक तवफ़ा आपका इंतजार कर रहा होगा, मेरे आश्रे में. स्ने सहीत, आपकी नफरत के काबिल आप ही का खोजा हुआ, आपका अपना. लूसिफर आइ, चतिन रामदास, दू स्वेर इन नेम अव गौड. गौड's own country स्यादरी के पश्चे मिस्थित इस छोटे से इलाके को किसी अड़टाइजिंग कंपनी के किसी मामरी लेखक ने पहली बार ये नाम दिया होगा, ये मैं जान गया हूँ. अब यहां के लोग भी ये मानने लगे हैं कि पुराने जमाने से यही इसका नाम था। लेकिन ये राज और यहां के लोग ये हकीकत नहीं जान रहे हैं कि इतने दिनों से इनकी रक्षा करने वाला कोई इश्वर नहीं था। और आगे भी इनकी रक्षा करने के लिए कोई इश्वर नहीं आएगा यह इश्वर का अपना राज नहीं है यह सर्क से बाहर निकाली गई परी का राज्य है कि मेरा अपना राज जहां मैं पैदा हुआ था मेरा अपना राज गुवर्धन की भाशा में कहा जाए तो लुसिफर का अपना राज